Hello everyone, welcome to MAYANK LAWHOLIC. किसी ने सच ही कहा है, कबीरा इस संसार में सबसे सुखी वकील, जीत गए तो फीस मिले और हार गए तो अपील। वकालत यूँ तो बहुत रॉयल प्रोफेशन है, लेकिन नए वकीलों को अक्सर कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ता है। आइए उन समस्याओं को हम गौर से देखते हैं और जानते हैं कि एक वकील की ज़िंदगी में कौन-कौन सी समस्याएँ उसके सामने आती हैं। Biggest problem in lawyer's life, जो सबसे बड़ी और सबसे प्रमुख समस्या है वो है मॉनेटरी प्रॉब्लम। वकालत के पेशे में सैलरी नहीं होती। हाँ, अगर आपने कोई लॉ फर्म ज्वाइन कर रखी है तो आपको सैलरी मिल सकती है, लेकिन अगर आप इंडिपेंडेंट वकालत कर रहे हैं तो आपको सैलरी नहीं मिलती। आपकी सोल इनकम इस बात पर डिपेंड करती है कि आपके पास कितने केस हैं और उस केस में आपको कितनी फ़ीस मिली है। इसलिए जो सिंगल अर्निंग मेंबर होते हैं फैमिली के, यानी कि पूरे फोर मेंबर्स की एक फैमिली है जिसमें एक वकील है जो अर्न कर रहा है और अगर वो सैलरी अगर उसे नहीं मिलती और सिर्फ वो केस पे डिपेंडेंट है, तो कहीं ना कहीं उसको तीन लोगों का सर्वाइवल करने के लिए एक समस्या आ जाती है जो कि मॉनेटरी प्रॉब्लम है। और ये समस्या बहुत ज़्यादा मात्रा में कई सारे वकीलों के सामने आती है। अब हम देखते हैं कि इसका सोल्यूशन क्या है। इसका सोल्यूशन छोटा सा है। कई सारी बार काउंसिल की रिकमेंडेशंस भी हैं और कई सारी स्टेट गवर्नमेंट की रिकमेंडेशन भी है। यहाँ तक कि पोल प्रोमिसेस भी कई बार हुए हैं कि जो जूनियर एडवोकेट्स होते हैं उन्हें स्टाइपेंड दिया जाए, यानी कि जब वो वकालत की शुरुआत करें तो उन्हें कुछ ऐसा अमाउंट दिया जाए कि वो अपनी वकालत को और आगे सुचारू रूप से चला सके। कई सारे लोग वकालत शुरू तो करते हैं लेकिन बीच में ही छोड़ देते हैं। कारण होता है कि अपनी वकालत को सर्वाइव करने के लिए जो मॉनेटरी रिलीफ उन्हें चाहिए वो उनके पास नहीं होता। और अक्सर ऐसा भी होता है कि जो सीनियर्स होते हैं वो कुछ भी स्टाइपेंड अपने जूनियर्स को नहीं देते। तो एक मेरी सेकंड रिकमेंडेशन है वो सीनियर्स को रिलेटेड है कि ऐसा रूल ज़रूर होना चाहिए या सीनियर्स को एक मॉरलिस्टिक स्टैंड ज़रूर लेना चाहिए कि उनके यहाँ जो कोई भी काम करे एज अ जूनियर एडवोकेट उसे वो स्टाइपेंड ज़रूर दें। हालांकि सीनियर्स का बहुत ज़्यादा हमें ग्रैटिट्यूड होना चाहिए बिकॉज वो हमें सारी प्रैक्टिकल नॉलेज और स्किल सिखाते हैं, लेकिन ये बात भी सच है कि बिना मॉनेटरी बेनिफिट के कुछ भी आप अगर सीखें तो वो शुरुआती दौर में बहुत मुश्किल होता है। इसके अलावा सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो सेकंड नंबर पे है वो है प्रैक्टिकल स्किल्स। प्रैक्टिकल स्किल्स सबसे बड़ी प्रॉब्लम है पूरे इंडिया के लॉ सिस्टम की, पूरे इंडिया के जुडिशियल सिस्टम की। यहाँ पर आपको ऐसे लोग भी मिल जाएंगे जिनकी प्रैक्टिकल स्किल्स बहुत अच्छी और बहुत इंप्रूव्ड हैं और वो बहुत ज़्यादा पैसा भी कमा रहे हैं अपनी इन्हीं प्रैक्टिकल स्किल्स के दम पर। लेकिन वहीं आपको दूसरी तरफ ऐसे लोग भी मिल जाएंगे कि जो एक सर्वाइवल ही कर पा रहे हैं वकालत की फील्ड में बिकॉज उनके पास वो प्रैक्टिकल स्किल्स नहीं है। इसका सबसे बड़ा कारण है कि जो हमारे लॉ स्कूल्स हैं वो प्रैक्टिकल स्किल्स को सिखाने पर उतना जोर नहीं देते। इस कारण से जो प्रैक्टिकल स्किल्स हैं वो लॉयर नहीं सीख पाते। दूसरा एक इंग्लिश। इंग्लिश एक ऐसी समस्या है खासकर उन लॉयर्स के लिए जो कि हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं। अगर आपकी इंग्लिश अच्छी नहीं है तो आप हाई कोर्ट में प्रैक्टिस करने में हिचकिचाते हैं, या कई बार ऐसा होता है कि आपको ये लगता है कि आप अच्छी प्रैक्टिस कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। हालांकि लैंग्वेज को सीखना अपने आप में एक प्रोसेस है और अगर आप चाहें तो इस लैंग्वेज को बहुत आसानी से सीख सकते हैं, उसके लिए बस आपको कंसिस्टेंसी चाहिए। लेकिन जिनके पास ये नॉलेज नहीं है या जिनके पास ये स्किल नहीं है उनके लिए एक समस्या है ही। उसके अलावा कम्युनिकेशन स्किल्स, अगर आप बहुत इंट्रोवर्ट हैं तो आपके लिए ये फील्ड है ही नहीं। आपको अपने कम्युनिकेशन स्किल्स पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। कम्युनिकेशन स्किल्स आपके ऐसे होने चाहिए कि अगर आप 10 में से 10 लोगों को मिल रहे हैं तो कम से कम आप अगली बार 9 लोग आपको ज़रूर याद करें। तो आपको इस तरीके से अपनी छाप अन्य लोगों पर छोड़नी चाहिए कि वो आपको अपना दोस्त ज़रूर माने। लॉयर का कम्युनिकेशन स्किल्स इसलिए भी सबसे ज़्यादा स्ट्रांग होना चाहिए कि जब भी इंसान, इंसान मुसीबत में फंसता है तो सिर्फ दो ही लोगों को याद करता है, पहला भगवान को और दूसरा अच्छे वकील को। अगर आप अच्छे वकील हैं या आप उनके दोस्त हैं या वो आपको परिचित हैं तो वो कहीं ना कहीं आपसे कंसल्टेशन लेने के लिए ही सही आपसे फ़ोन ज़रूर करेंगे। और चौथा है कॉन्टैक्ट्स। कॉन्टैक्ट्स हम तभी बना सकते हैं जब हमारे कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे हों। कॉन्टैक्ट्स बनाना बहुत ज़रूरी है LAW की फील्ड में और आपको लगातार इन पर ध्यान भी देना चाहिए। एक सोल्यूशन जो प्रैक्टिकल स्किल से रिलेटेड है, जो हम, जो हमें, जिस पर हमें डिस्कशन करना चाहिए, वो है कि bar council, bar council of India कुछ ऐसे कोर्सेज बना सकता है जो यूनिवर्सिटीज़ को ऐसा करिकुलम डिज़ाइन करने में हेल्प कर सकता है कि जो प्रैक्टिकल स्किल्स हैं, ड्राफ्टिंग स्किल्स है, वो सीखने में लोगों को हेल्प हो सके। तो ये बार काउंसिल ऑफ इंडिया और साथ में कुछ यूनिवर्सिटीज़ और कुछ प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस भी हालांकि आजकल इस फील्ड में हैं जो लोगों को ड्राफ्टिंग स्किल्स वगैरह में कुछ कोर्सेज़ करा रहे हैं, लेकिन हाँ वो कोर्सेज़ बहुत महंगे हैं और सबकी रीच में नहीं आ सकते। लेकिन ये ड्राफ्टिंग स्किल्स अगर हमारे LAW के करिकुलम में ही ट्रेडिशनल यूनिवर्सिटीज़ में भी अच्छे तरीके से अगर सिखाए जाएँ तो एक लीगल फ्रेटर्निटी और ज़्यादा मजबूत होगी। इसके अलावा तीसरी जो सबसे बड़ी समस्या है वो है अकोमोडेशन। अब आप समझ गए होंगे कि तीन समस्याएं रोटी, कपड़ा और मकान सबके साथ रहती हैं, तो वैसी ही समस्या लॉयर्स के साथ भी है अकोमोडेशन। कई बार ऐसा होता है कि लॉयर्स जहाँ पर प्रैक्टिस कर रहे होते हैं वो वहाँ के रहने वाले नहीं होते, तो उनके लिए ये समस्या दोहरी हो जाती है। पहला, उन्हें अपना रेंटेड अकोमोडेशन भी रहना चाहिए होता है जहाँ वो रहेंगे, प्लस उन्हें एक चैम्बर भी चाहिए होता है जहाँ पर वो प्रैक्टिस करेंगे या जो ऑफिस उनका होगा, तो दो जगह का रेंट उन्हें देखना पड़ता है। तो एक रेंटेड अकोमोडेशन एक सबसे बड़ी समस्या है, और ये समस्या इसलिए भी है क्योंकि आजकल रेंट्स जो हैं बहुत ज़्यादा कॉस्टली हैं। उसके अलावा चैम्बर्स जो हैं जो कोर्ट्स में अवेलेबल होते हैं वो नए एडवोकेट्स के लिए अवेलेबल है ही नहीं, उसकी अवेलेबिलिटी बहुत कम है या ना के बराबर है। और कोर्ट प्रोमाइसिस जो है बहुत ज़्यादा ओवर क्राउडेड हो चुका है, यानी कि जो लॉयर्स हैं वो तो दिन ब दिन बढ़ रहे हैं, लेकिन जो लॉयर्स के लिए चैम्बर्स बनने चाहिए या लॉयर्स के लिए जो स्पेसिफिक स्पेस होना चाहिए जहाँ पर वो अपना ऑफिस बना करके कोर्ट रूम के पास ही अपनी प्रैक्टिस कर सकें, वो स्पेस बहुत कम है। यानी कि ये जो स्पेस है बहुत ओवर क्राउडेड है। इसका सोल्यूशन सिर्फ यही है जो गवर्नमेंट जो है वो हेल्प कर सकती है कुछ ऐसे इन्वायरमेंट क्रिएट करने के लिए जो एडवोकेट्स के लिए या बार के लिए ऐसा करे, ऐसा कोई स्पेस बनाए जहाँ पर एडवोकेट्स अपना ऑफिस बना सकें। तो इसमें गवर्नमेंट का एक बहुत बड़ा रोल है जो गवर्नमेंट ही देख सकती है। उसके अलावा बार काउंसिल भी चाहे तो हर डिस्ट्रिक्ट पे हर जगह ऐसे चैम्बर्स बना सकती है या ऐसे स्पेस बना सकती है जहाँ पर एडवोकेट्स अपने क्लाइंट के साथ साथ अपना ऑफिस भी, ऑफिस वर्क भी कर सके। उसके अलावा मैंने एक स्पेसिफिक मेंशन रखा है जो मैं इसलिए रखना चाहता था, जो मेरे, जो मैंने खुद भी ऑब्जर्व किया है कि अगर LAW की फील्ड में अगर हंड्रेड लॉयर्स हैं तो इस हंड्रेड लॉयर में प्रैक्टिस करने में आपको नाइन्टी प्लस, नाइन्टी प्लस जो है वो मेल लॉयर्स मिलेंगे। यानी कि महिलाओं की संख्या लीगल फील्ड में काम करने में बहुत ही ज़्यादा कम है। सौ में से दस महिलाएं ही LAW की फील्ड में काम करती हैं, ऐसा मैंने खुद ऑब्जर्व भी किया है। और अगर हम डेटा निकालें तो मुझे लगता है कि मेरा जो ऑब्जर्वेंस है वो ज़रूर सही जाएगा। कोर्ट रूम जो है वो मोस्टली मेल डोमिनेटेड है और उसके अलावा जो मेट्रो सिटीज़ हैं वो तो वुमेन फ्रेंडली हैं, लेकिन जो छोटे शहर हैं वो बहुत वुमेन फ्रेंडली नहीं हैं। इसको भी हमें देखना पड़ेगा कि जब एक्स बहुत ही ज़्यादा मेल डोमिनेटेड एरिया जहाँ पर होता है वहाँ पे वुमेन का कंफर्ट, वुमेन लॉयर्स का कंफर्ट जोन कितना ज़्यादा है, ये भी एक मैटर ऑफ कंसिडरेशन होना चाहिए। और एक तीसरा पॉइंट जो मैं वुमेन लॉयर्स के लिए रखना चाहता हूँ कि seniors are not easily approachable. Male dominant जो कोर्ट रूम है हमारा, उसमें कि सीनियर को ढूंढना, ऐसे सीनियर्स को ढूंढना जो फीमेल्स, फीमेल हों, या ऐसे लोगों को ढूंढना जो थोड़े एम्पैथेटिक हों जूनियर लॉयर्स की तरफ और जो सिखाने में बिलीव रखते हों, वो बहुत मुश्किल है। सीनियर्स तो पहली बात जो नए एडवोकेट्स आते हैं उन्हें खुद ढूंढने में बहुत मुश्किल आती है। उसके अलावा फीमेल एडवोकेट जो प्रैक्टिस करना चाहती हैं डेफिनेटली उनके लिए भी ये प्रॉब्लम बहुत बड़ी होती है। पॉइंट और है कि parents willingness for the daughter to do advocacy is less. ये हमेशा उन शहरों में मिलता है जो मेट्रो सिटीज़ नहीं है, वहाँ पर विलिंगनेस टुवर्ड्स एडवोकेसी बहुत कम होती है बिकॉज ये मेल डोमिनेटेड रहता है, इसीलिए कई सारे पेरेंट्स चाहते नहीं कि उनकी लड़की जो है वो प्रैक्टिस करने के लिए जाए। और यही बात जो पैट्रियार्कल माइंडसेट है वो हमें सोसाइटल प्रेशर के रूप में भी दिखाई देता है छोटे शहरों में सबसे ज़्यादा। एक लास्ट पॉइंट, क्योंकि मुझे लगता है कि हमें सॉल्यूशन ओरिएंटेड रहना चाहिए, तो लास्ट हम डिस्कस करेंगे कि क्या होना चाहिए, व्हाट शुड यू डू. देखिए, सबकी समस्याएं होती हैं रोटी, कपड़ा और मकान, लेकिन एक लॉयर की समस्या में स्किल भी होता है। लॉयर को अपने स्किल्स भी डेवलप करने पड़ते हैं। तो हमेशा आप अगर प्रैक्टिस आपने शुरू करी है या आप प्रैक्टिस के प्रोसेस में भी हैं तो भी अपने स्किल्स पर ज़रूर ध्यान दीजिए। वो स्किल्स ड्राफ्टिंग से रिलेटेड हो सकते हैं, वो स्किल इंग्लिश सीखने से रिलेटेड हो सकते हैं, वो स्किल्स कंप्यूटर से रिलेटेड हो सकते हैं, वो स्किल्स आईटी की फील्ड में हो सकते हैं, या फिर वो स्किल्स कई सारे निगोशिएशंस के रूप में हो सकते हैं, वो स्किल्स फाइनेंशियल मैनेजमेंट के रूप में हो सकते हैं। बट आप स्किल को सीखते रहिए, आपको एक ओपन माइंडसेट के साथ काम करना होगा, तभी इस फील्ड में आप बहुत आगे जा सकते हैं। उसके अलावा जो सेकंड है यूज़ ऑफ इंटरनेट। मुझे लगता है कि इंटरनेट ने बहुत सारी चीज़ें बहुत आसान कर दी हैं। हालांकि ये जो आसान हुआ है वो हर एक फील्ड के लिए हुआ है, बट LAW की फील्ड में भी आपके पास बहुत ऐसे चीज़ें हैं जो आप आसानी से कर सकते हैं। अगर हम जजमेंट की ही बात ले लें, पहले जजमेंट्स ईजिली अवेलेबल नहीं हुआ करते थे। इंटरनेट के पहले आपको जब जजमेंट्स पढ़ने होते थे तो आप वेट करते थे कि जो जर्नल्स आएंगे, लॉ जर्नल्स, आप उसमें पढ़ेंगे। लेकिन आज आप जो केसेस तुरंत आते हैं और आप उन जजमेंट्स को तुरंत पढ़ सकते हैं, तो एक बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है आपकी लीगल प्रैक्टिस में जब आप जजमेंट्स आप आसानी से पढ़ सकते हैं। उसके अलावा अगर आप चाहें तो गूगल में अपने आप को लिस्ट कर सकते हैं। अगर आप गूगल में लिस्ट कर दिया आपने, मान लीजिए इंटरनेट की उससे, तो अगर कोई भी अपने सर्च इंजन में ये डालता है एडवोकेट नियर मी, तो हो सकता है कि आपका नाम पॉपअप करे। तो ये जो टेक्नोलॉजी है उससे आप खुद को हेल्प कराइए, खुद अपने लीगल प्रोफेशन को आगे बढ़ाने की कोशिश करिए। इसके बारे में आपको और अच्छे से सोचना चाहिए। और एक जो पॉइंट है वो सब पे लागू तो नहीं होता, लेकिन कुछ लोगों के पास अगर वो कर सकते हैं तो करें। If possible start your practice in cities where financial abundance is much higher. एक लीगल प्रोफेशन तभी चलेगा या कोई भी प्रोफेशन तब चलेगा जब वहाँ के लोगों के पास आर्थिक जो फाइनेंशियल अबेंडेंस है वो ज़्यादा होगी। अगर वो फाइनेंशियली खुद ही अबेंडेंट नहीं है तो आपको फ़ीस के रूप में वो बहुत कम पैसे देंगे, लेकिन वो लोग जो फाइनेंशियली अबेंडेंट हैं उन्हें मेहनताना देने में या उन्हें फ़ीस देने में कोई नुकसान नहीं होता, तो वो लोग आसानी से आपको फ़ीस दे सकते हैं। तो इसीलिए अगर आपके पास ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, कोई समस्या नहीं है या आपके पास अच्छे कॉन्टैक्ट्स हैं, तो आपको कोशिश वहाँ करनी चाहिए प्रैक्टिस करने की जहाँ फाइनेंशियल अबेंडेंस ज़्यादा हो। फॉर एग्जांपल, अगर आप नॉर्थ इंडियन स्टेट्स में रहते हैं, आप इलाहाबाद में रहते हैं और अगर आप चाहें तो आप दिल्ली प्रैक्टिस कर सकते हैं अगर, तो आपको इलाहाबाद के बजाय दिल्ली को चूज़ करना चाहिए अगर आपके लिए पॉसिबल हो। रीज़न बीइंग वहाँ फाइनेंशियल अबंडेंस ज़्यादा है और आप अपनी प्रैक्टिस को धीरे-धीरे इतना इस मुकाम पे ला सकते हैं कि लोगों के पास जब पैसा होगा तो वो आपकी प्रैक्टिस में और ज़्यादा हेल्प करेंगे। इसके अलावा चौथा पॉइंट है explore new avenues in the field of law. Law क्योंकि एक डायनामिक कॉन्सेप्ट है, हमारे समाज की, हमारी सोसाइटी की चीज़ें, बहुत सी चीज़ें बदलती जा रही हैं और कई सारी नई चीज़ें डेवलप हो रही हैं। फॉर एग्जांपल साइबर लॉ, आज से पाँच साल पहले साइबर लॉ का कोई नाम भी नहीं लेता था, लेकिन साइबर लॉ अब आज के समय में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। For example copyright, for example industrial design, for example patent, for example GST और भी लॉ रिलेटेड चीज़ें जो अभी हमारी नई सोसाइटी में एक डिमांड क्रिएट कर रही है। इसको हमें कैटर करना चाहिए। एज अ न्यू एडवोकेट आपको इस तरफ ध्यान ज़रूर देना चाहिए और जो ट्रेडिशनली चलता आ रहा है उस पर ही अगर आप रह जाएंगे तो आप नए एवेन्यूज़ को एक्सप्लोर नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए मेरा आपको सजेशन है कि आप न्यू एवेन्यूज़ की तरफ अपना ध्यान ज़रूर दें। फिफ्थ पॉइंट, आपको सोशल होना चाहिए। एक लॉयर का जो काम है वो उसे इंट्रोवर्ट रह करके किताबें भी पढ़नी है, जजमेंट्स भी पढ़ने हैं, जर्नल्स भी पढ़ने हैं, वहीं उसे एक्सट्रोवर्ट होकर के सोशल भी बनना है, लोगों से बातें भी करनी है, मुलाकात भी करनी है और कई सारे दोस्त भी बनाने हैं। रीज़न मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि अगर आप जितने ज़्यादा लोगों से मिले रहेंगे उतने ही ज़्यादा केसेस के आने के चांसेस आपके पास रहेंगे। तो सोशल बनिए, उस सोशल बनिए, लोगों के काम आइए, आपकी प्रैक्टिस इससे बहुत ज़्यादा इंप्रूव होगी। और छठा पॉइंट, जजमेंट्स पढ़ना ज़रूरी है, बुक्स पढ़ना ज़रूरी है और कमेंट्रीज पढ़ना ज़रूरी है।
लीगल प्रोफेशन को डेवलप किया जाता है धीरे धीरे। जब आप जजमेंट्स पढ़ते हैं तो आप एक जुडिशियल का जो लीगल एप्लीकेशन ऑफ माइंड होता है उसको आप धीरे धीरे समझना शुरू करते हैं। आप LAW का जो बेयर एक्ट होता है सिंपल, उसको अगर आप पढ़ेंगे सिर्फ और LAW अपने आप को लॉयर समझेंगे तो वो एक सतही सोच होगी। जब आप कई सारे जजमेंट्स पढ़ते हैं तो आप एक LAW का एनालिटिकल स्टडी करते हैं जो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़े मुकाम पर आपको लेकर जाएगी। बुक्स, कमेंट्रीज और जजमेंट्स, इनको ज़रूर पढ़ें। उसके अलावा एन जी ओज़ और सोशल ऑर्गेनाइजेशंस को अगर आप ज्वाइन कर सकते हैं, अगर आपके पास समय है तो ज़रूर ज्वाइन करें, बिकॉज कहीं ना कहीं एक लॉयर का काम होता है कि वो सोसाइटी के कैसे भी काम आ सके और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से मिल सके। अगर आप देखेंगे पॉलिटिक्स में भी तो सबसे ज़्यादा लॉयर ही हैं। तो अगर आप एक हार्डकोर पॉलिटिशियन नहीं बनना चाहते और वो उसकी ज़रूरत भी नहीं समझते अपनी लाइफ में, तो आपको एन जी ओज़ या सोशल ऑर्गेनाइजेशंस ज्वाइन करनी चाहिए जो कहीं ना कहीं आपको सोशल बनने में भी हेल्प करेंगे। मैं कंक्लूड करूँगा अपने इस वीडियो को जिसमें मैंने डिस्कस किया कि एक लॉयर्स की ज़िंदगी में क्या-क्या प्रॉब्लम्स होती हैं। लेकिन एक चीज़ मैं आपको हमेशा बताना चाहता हूँ जो मुझे लगता है मेरे लिए और सबके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हमेशा एक सॉल्यूशन ओरिएंटेड माइंडसेट रखिए। मैंने इस वीडियो में प्रॉब्लम्स तो डिस्कस करी हैं क्या है, लेकिन आपको ज़रूरी जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है सॉल्यूशन ओरिएंटेड माइंडसेट। प्रॉब्लम सबकी लाइफ में होती है, लॉयर के लाइफ में हो सकता है दस बीस ज़्यादा प्रॉब्लम हो, लेकिन एक लॉयर सबसे ज़्यादा लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व करता है। जो लोग प्रॉब्लम में होते हैं उनकी भी प्रॉब्लम सॉल्व करता है। तो वो अगर कोई भी लॉयर सॉल्यूशन ओरिएंटेड माइंडसेट लेके चलेगा तो डेफिनेटली वो उसके आसपास जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनसे डील कर लेगा। कुछ क्वालिटीज़ हैं जो लॉयर को ज़रूर अपनी लाइफ में रखनी चाहिए। विजडम होनी चाहिए, डेयरिंग होनी चाहिए, कॉन्फिडेंस होना चाहिए और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट एंथुसियाज्म। अगर आपके पास एंथुसियाज्म नहीं होगा तो विश्वास करिए legal practice आपके लिए नहीं है। एंथुसियाज्म होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पाइल ऑफ बुक्स होती है, पाइल ऑफ केसेस होते हैं, फिर भी आपको जोश के साथ रोज़ कोर्ट जाना होता है और खुश रहना होता है। जितना आप खुश रहेंगे आपकी प्रैक्टिस उतनी ज़्यादा बढ़ती रहेगी। तो ये यहीं पे मैं कंक्लूड करना चाहूँगा और मैं आपको फिर से कहूँगा कि लाइफ में सोल्यूशन ओरिएंटेड रहना बहुत ज़रूरी है। और आखिर में हमें ये समझना चाहिए कि जिन वकीलों पर न्याय दिलाने की जिम्मेदारी है उनके लिए समाज और देश तहे दिल से आभारी है। So thank you so much, thank you for watching the entire video. Please like, share and subscribe. और आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन करें जहाँ पर हम आगे लीगल गाइडेंस से रिलेटेड बातें भी करेंगे। Thank you so much, thank you for watching.